इंडियन नेवी को सुमवार को तीन नए एडवांज लाइट हेलिकॉप्टर्स ए लेच एम के थ्री मिले हैं। इंडियन नेवी पूरी तरह से भारत में ही तयार किया गया है। नेवी इंडियन नेवी पूरी नौसेना कमांड विशाखा पतनम में सौपा गया है। ये हलिकॉप्टर्स आइनस डेगा पर तैनात रहेंगे। आईएब आपको बताते हैं हलिकॉप्टर ए लेच एम के थ्री की खास्यतें। इस हलिकॉप्टर में दो पाइलट के अलावा 12 यात्रियों के बैठने की शमता है। इसकी लंबाई करीब 52 फीट है और चोड़ाई 10.4 फीट है। हलिकॉप्टर का कुल वजन 445 किलोग्राम है। ALH MK3 में शक्ती 1H तर्बो शॉफ्ट इंजिन फिट किया गया है। इस इंजिन को सबसे ज्यादा ताकतवर और सबसे ज्यादा एडवांस्ट करार दिया जा रहा है। वहीं लोड़ेट होने के बाद इसका वजन 5800 किलोग्राम तक पहुँच जाता है। इस हेलिकॉप्टर में एक बार में 1055 लीटर तक फ्यूल भरा जा सकता है। शक्ती 1H तर्बो शॉफ्ट इंजिन की वज़ा से इसके एवरिज स्पीड 250 किलोमेटर प्रती घंटा तक हो जाती है। हेलिकॉप्टर अधिक्तम 291 किलोमेटर प्रती घंटा की स्पीड से उडान भर सकता है। एक बार पूरा फ्यूल भर जाने के बाद ये 630 किलोमेटर तक उडान भर सकता है। ये अधिक्तम 20,000 फीट की उचाई तक जा सकता है। आपको बता दें कि इन तीनों हेलिकॉप्टर को देश की कमपनी हिंदुस्तान Aeronautics Limited ने ही बनाया है। नौसेना ने बताया है कि इन हेलिकॉप्टर को modern surveillance, radar और electro-optical equipment से fit किया गया है। इनकी वज़ा से हेलिकॉप्टर रेकी के अलावा लंबी दूरी के search और rescue operations को भी अंजाम दे सकेंगे। हेलिकॉप्टर के आने से नेवी दिन और रात दोनों समय में अपने mission को सफलता पूर्वक पूरा कर सकेगी। इसके अलावा इन हेलिकॉप्टर को heavy machine gun से भी fit किया गया है। इस heavy machine gun के बाद ALH MK3 रक्षा से जुड़े हर mission को पूरा कर सकेंगे। इस हेलिकॉप्टर में एक removable medical incentive care unit को भी fit किया गया है। इस शमता के साथ हेलिकॉप्टर नाजुक मरीजों को भी airlift कर सकेंगे। हेलिकॉप्टर में कई ऐसे advanced Evonics हैं जो इसे हर मौसम में अपना mission पूरा करने के लायक बनाते हैं। बैराल हमारी इस खबर पर क्या है आपकी प्रतिक्रिया हमें कमेंट करके जरूर बताएं। बाकी देश और दुनिया से जुड़ी सभी खबरों के लिए देखते रहें टीवी नाइन डिजिटल। हमने की गलती फिर एक बार कोरोना ने किया दोबार अप रहा। मास्क दो गजदूरी करें अपनी सुरक्षा पूर। कोरोना टीका हम सब को लगाना है। मिलकर साथ समसदारी से कोरोना को हराना है।